स्वागत है आप सभी का civil site knowledge में। आप सब सिविल साइट से जुड़े, ये देख रहे हैं घर बनाया जा रहा है, इतना वर्क हो चुका है, कॉलम कास्टिंग स्लैब लेवल तक ब्रिक वर्क भी हो गया, लेकिन आपने कहीं stair बनते हुए नहीं देखा। अभी इसमें सीढ़ी ही नहीं बनाया गया है, स्टार्ट ही नहीं किया गया है। तो मेरे पास कमेंट आया और कमेंट के अकॉर्डिंग ये मैं वीडियो बनाया हूँ। आप सब भी कमेंट कर सकते हैं कम जगह में stair कैसे मैं बनाया हूँ, जो कि इन्होंने वर्क तो स्टार्ट कर दिया ओके, लेकिन stair निकालना थोड़ा इनको डिफ़िकल्ट हुआ, तो इन्होंने कमेंट किया, कॉल किया, तो मैं इनके कमेंट के अकॉर्डिंग ये वीडियो है। ओके, आप सब भी कमेंट करें। देखिए stair बना नहीं है अभी तक, और कैसे मैं stair इनका बनाया हूँ ये पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगा। थोड़ा सा वीडियो लास्ट तक आप देखें। ओके, तो आप भी शायद स्टेप कैलकुलेशन करना सीख जाएंगे कि कैसे stair बनाए। देखिए इन्होंने वीडियो भेजा है कि इस एरिया में stair बनाना है। ओके, तो चलिए इनके लिए मैं कैलकुलेशन करता हूँ। देखिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि घर बन रहा है लेकिन अभी तक stair सीढ़ी स्टार्ट नहीं हुआ है बनना, तो रीज़न यही है कि कुछ समस्या आ रहा है। तो इन्होंने कमेंट किया, कमेंट के अकॉर्डिंग मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। देखिए कैसा मैंने इनका stair का डिजाइन किया हूँ, वीडियो लास्ट तक देखिए, आप भी सीख जाएंगे। आप सब भी कमेंट करें, आपके कमेंट के अकॉर्डिंग वीडियो बनाया जाएगा। ओके, तो देख लीजिए यहाँ पे डायमेंशन देखते हैं कि डायमेंशन है इनका 15 foot inner to inner. Okay, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो डायमेंशन है 15 फुट है और चौड़ाई इसका 8 फुट है। क्लियर? तो इस एरिया में stair बनाना है। साथ में देखिए इन्होंने गेट प्रोवाइड किया है यहाँ पे, तो गेट अंदर की तरफ खुल रहा है, तो इसके लिए भी स्पेस छोड़ना है। और प्लस में जाने के लिए इधर जो इन्होंने बनाया है, जैसे कि हॉल होगा, किचन, ये सब जाने के लिए रास्ता भी छोड़ना है। तो मैं एक पैसेज छोड़ दिया हूँ जाने के लिए, साढ़े तीन फुट का ये गली हो जाएगा। और यहाँ से मैंने यू शेप में stair इनका स्टार्ट किया है। ओके, इसका कैलकुलेशन जो होता है बहुत ही आसान होता है, आप समझ जाए। देखिए यहाँ से stair स्टार्ट होगा। Okay, one two three four five six seven, यहाँ से हम स्लैब पर चले जाएंगे, अब प्लस में फर्स्ट फ्लोर पे चले जाएंगे। तो यहाँ से फिर इधर जो उन्होंने प्लानिंग किया है उसके अकॉर्डिंग रिपीट कर सकते हैं, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर बना सकते हैं। ओके, तो देखिए stair जो बना हुआ है ये ग्यारह फुट में बना हुआ है। यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डायमेंशन ग्यारह फुट है और चार फुट मैं यहाँ पे छोड़ दिया हूँ, इसलिए कि ये गेट ओपन होने में कोई परेशानी ना हो। ओके, stair का जो चौड़ाई मैंने प्रोवाइड किया है यहाँ से यहाँ तक ये अढ़ाई फुट का है। ओके, तो चलिए डिटेल में समझते हैं कि नंबर ऑफ आर राइजर कितना होता है और ट्रेड कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसका एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो स्लैब हाइट है, स्लैब हाइट है, यहाँ से stair स्टार्ट हो रहा है तो ये स्लैब हाइट है ग्यारह फुट। ओके, तो ग्यारह फुट स्लैब हाइट है। देखिए first step, second step, third step, और प्लस में ये वाला जो पोर्शन है आपका, यहाँ पे ये वाला पोर्शन है, प्लस में यहाँ से टर्न होके स्लैब पे चले जाएंगे। तो मैं यहाँ के समझाने वाला हूँ आपको थोड़ा सा, यहाँ ध्यान दीजिए। ये देखिए आर जो लिखा है ये राइजर, यानी कि एक स्टेप का हाइट है आपका। ओके, तो एक स्टेप का हाइट कितना रखें, तो देखिए मैं रिकमेंड कर, करता हूँ कि जब कभी भी आप stair बनाएं तो एक राइजर का हाइट आपको छः इंच रखना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पे सात इंच रखकर बनाया हूँ। और जिस पे पैर रखकर चढ़ते हैं, देखिए मैं यहाँ पर टी लिखा हूँ, ये ट्रेड बोलते हैं, इसका चौड़ाई मैं नौ इंच रखा हूँ। ओके, तो यहाँ पे कैलकुलेशन आप समझिए, थोड़ा सा कैलकुलेशन समझना है आपको। ओके, तो देखिए स्लैब हाइट कितना हो गया आपका, ग्यारह फुट। ओके, तो अब यहाँ पे स्लैब हाइट ग्यारह फुट है। ओके, तो इसको इंच में मैं चेंज कर देता हूँ। एक फुट बराबर कितना होता है, बारह इंच, तो 11 मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व कर दिया तो एक सौ बत्तीस इंच आ गया। तो अब देखिए number of R, number of R यहाँ पे दिख रहे हैं, लिखा हुआ नंबर ऑफ आर यानी राइजर, टोटल राइजर कितना होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ से स्टार्ट करेंगे stair और यहाँ तक जाने के लिए टोटल नंबर ऑफ आर कितना होगा। तो अगर हम टोटल हाइट में से एक राइजर के हाइट से भाग कर देंगे तो आपको निकल जाएगा। तो देखिए, तो यहाँ पे आके one seven sorry one thirty two inch हो गया ये आपका एक सौ बत्तीस इंच। अब भागे कितना करिए, सात इंच। राइजर का हाइट हम कितना रख रहे हैं, इसका हाइट हम रख रहे हैं यहाँ पे देखिए सात इंच, सात से डिवाइड कर दिए तो एटीन पॉइंट एट फाइव आया। तो देखिए इस तरह से आपको राउंड में रखना है, या तो अठारह रख सकते हैं या तो उन्नीस नंबर रख सकते हैं। तो मैं देखिए यहाँ नाइनटीन नंबर, नंबर रखा हूँ, ध्यान दीजिए। तो आर टोटल कितना हो जाएगा ये ऐसा नाइनटीन नंबर, तो नाइनटीन नंबर होगा तो सात इंच का रखेंगे तो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए मैं देखा स्लैब हाइट कितना हो जाएगा नाइनटीन मल्टीप्लाई बाई सात इंच, तो एक सौ तैंतीस इंच, लेकिन एक्चुअली में कितना है एक सौ बत्तीस, एक इंच का मुझे मैनेज करना है, क्लियर। तो देखिए मैं क्या किया हूँ, आर इज इक्वल टू साढ़े छः इंच, सॉरी यहाँ पे डबल डैश रहेगा, साढ़े छः इंच आपका रख रहा हूँ दो नंबर, दो स्टेप जो बनेगा, जैसे पहला स्टेप ये और दो स्टेप जो बनेगा साढ़े छः इंच इसका हाइट होगा और बाकी सात इंच का सत्रह नंबर। ओके, तो सत्रह प्लस में दो कितना हो गया आपका नाइनटीन नंबर, उन्नीस नंबर हो गया। तो यहाँ देखिए मैनेज हो गया। अब देखिए क्या आता है, ट्रेड टी, टी कितना होगा, ये टी यहाँ जिस पे पैर रख के चढ़ते हैं। ओके, तो ये होता है नंबर ऑफ ए टी। यहाँ पे ध्यान दिए, number of a T is equal to R minus one. तो आर कितना है, नाइनटीन नंबर, और वन माइनस करते एटीन नंबर। तो देखिए यहाँ पे एटीन नंबर आपको दिखेगा। देखिए वन टू यही है टी आपका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस शो करता है। One two three four five six seven eight nine, okay, ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen और एटीन, ये आपका एटीन नंबर टी हो गया। ओके, तो अब यहाँ पे मैं जो टी जो है आपको कैसे मैं मैनेज किया हूँ, देखिए ये नौ इंच का टी टेड रखना पड़ेगा। कितना, नौ इंच का, यहाँ से लेकर के ये वाला टी यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी छः से लेकर तेरह नंबर कितना नौ इंच का रहेगा, और सोलह सत्रह अठारह ये कितना रहेगा आठ इंच का। ओके, ये आठ इंच का रहेगा। यहाँ पे देखिए मैं मेंशन कर दिया हूँ आठ इंच का कितना, एक दो तीन नंबर, और सोलह सत्रह अठारह नंबर कितना आठ इंच का, नौ इंच का किया छः से लेकर तेरह नंबर तक। ओके, तो इस तरह कैलकुलेशन है। आपको अगर समझ में नहीं आ रहा तो फिर से वीडियो देखिए, स्किप कीजिए और फिर से दोबारा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और मैं आपसे रिक्वेस्ट फिर कर रहा हूँ कि अभी तक आपने civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। देखिए मैं एक प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, उस प्लेलिस्ट में जाएंगे डिजाइन ऑफ stair, तो वहाँ पे बहुत सारे stair का डिजाइन आपको मिल जाएगा, शायद आपके लिए हेल्प मिलेगा। ओके, जैसा कि जो बनाना है वहीं उतना ही डायमेंशन पे बना होगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप भी कमेंट करें।